नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Jyotish Granth Ganga में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, इस संसार में कोई भी ऐसा प्राणी नहीं होगा जो धन की इच्छा ना रखता हो। हर कोई यही चाहत रखता है कि उसके पास इतना सारा धन हो कि वो उससे अपनी सभी इच्छाएं पूर्ण कर सकें। यदि बहुत सारा नहीं तो कम से कम इतना धन हो ही कि वो अपना गुजारा कर सकें। धन को प्राप्त करने के लिए कुछ लोग सही राह चुनते हैं। वे धन पाने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं, परंतु कुछ लोग छल कपट का सहारा लेकर अतिशीघ्र धन कमाने की कामना करते हैं। दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास पैसे ज्यादा दिन तक नहीं टिक पाते। उनकी इस आदत का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि सुबह उनका पर्स पैसों से भरा रहता है, लेकिन शाम होते ही कुछ चंद सिक्कों के अलावा उनके पास कुछ शेष नहीं रहता। ऐसे में अधिकतर लोगों की यह शिकायत रहती है कि उनके पास धन तो आता है, परंतु वो अधिक समय तक टिक नहीं पाता। इस तरह की समस्या से निपटने के लिए आज हम आपके लिए कुछ ऐसे शास्त्रों से जुड़े अचूक उपाय लाए हैं जिन्हें अपनाने से आपके पास सदैव धन टिका रहेगा और आपका पर्स कभी खाली नहीं होगा। दोस्तों, धन और संपत्ति की अधिष्ठात्री देवी हैं मां लक्ष्मी। मां लक्ष्मी समुद्र से निकली थी और उन्होंने श्री विष्णु भगवान से विवाह किया था। इनकी पूजा करने से धन की प्राप्ति होती है, साथ ही वैभव भी मिलता है। अगर मां लक्ष्मी रुष्ट हो जाएं तो घोर दरिद्रता का सामना करना पड़ता है। ज्योतिष में शुक्र ग्रह से इनका संबंध जोड़ा जाता है। दोस्तों, हर कोई पैसा कमाने के लिए कड़ी मेहनत करता है। मनचाहे स्रोत भी मिल जाए तो धन को अपने पास बनाए रखना बहुत कठिन है। कई लोगों की यह शिकायत होती है कि उनके पास धन की आवक तो है, लेकिन पैसा टिकता नहीं। ऐसे में माता लक्ष्मी के कुछ आसान उपाय आपकी इस परेशानी को दूर कर सकते हैं। हिंदू धर्म के अनुसार यदि देवी लक्ष्मी आप पर प्रसन्न हैं और आपके घर में माता लक्ष्मी का निवास है तो आपको कभी भी धन और समृद्धि की कमी नहीं होगी। मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए शास्त्रों में कुछ बहुत ही आसान उपाय बताए गए हैं। इन उपायों को करने से धन की देवी मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और अपने भक्तों के घर वास करती है। इन उपायों को करने से घर में धन और समृद्धि आती है, धन प्राप्ति के नए मार्ग खुलते हैं और घर में पैसा टिकने लगता है।
धन की हानि नहीं होती। तो आइए जानते हैं ऐसे कौन से उपाय हैं जिन्हें करने से धन की देवी मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और अपने भक्तों के घर में स्थिर वास करती है। दोस्तों, इन उपायों को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारे इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा। तो आइए जानते हैं कैसे करें मां लक्ष्मी को प्रसन्न। दोस्तों, मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए रोज सुबह उठकर पहले अपने घर की सफाई करें। अपने पूरे घर में झाड़ू अवश्य ही लगाएं। इसके बाद स्नान करें। स्नान करने के बाद आप एक लोटे में शुद्ध जल लें और उसमें थोड़ी सी पिसी हुई साफ हल्दी मिला दें। आपको हल्दी थोड़ी ज्यादा मिलानी है जिससे लोटे का जल थोड़ा पीले रंग का हो जाए। अब सबसे पहले आप अपने मंदिर की सफाई करें। भगवान जी के जितने भी विग्रह आपके मंदिर में हैं, आप उनको स्नान कराएं और स्वच्छ वस्त्र पहनाएं। अगर तस्वीर है तो आप पहले उन्हें साफ कपड़े से पोंछें, उसके बाद ही आप भगवान जी का पूजन करें। ये आप अपना रोज का नियम बना लें। मंदिर की सफाई करने के पश्चात ही भगवान जी का पूजन करना चाहिए। मंदिर की सफाई करने के पश्चात आप इस लोटे के जल को अपने मंदिर में रख दें। इसके बाद आप एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूप बत्ती जलाएं। ध्यान रखें, दिए को कभी भी सीधे जमीन पर ना रखें। दिए के नीचे कोई कपड़ा बिछा दे, कोई प्लेट कटोरी रख दें या थोड़े से साबुत चावल रख दें। सीधे जमीन पर रखा गया दिया अपूर्ण माना जाता है। अब आप सबसे पहले भगवान श्री गणेश को कुमकुम से तिलक करें, फिर मां लक्ष्मी को तिलक करें। सबसे पहले भगवान श्री गणेश का पूजन करें, उन्हें भोग लगाएं। इसके बाद आप मां लक्ष्मी का पूजन करें। मन ही मन देवी लक्ष्मी का आवाहन करें। इसके बाद मां लक्ष्मी से अपने घर में स्थिरवास करने की प्रार्थना करें। फिर मां लक्ष्मी के इस मंत्र का 21 बार उच्चारण करें। मंत्र है ओम हरिम श्रीम कलीम। मंत्र है ओम हरिम श्रीम कलीम। इस मंत्र का आपको 21 बार जाप करना है। इस तरह मंत्र का जाप करने के बाद रोजाना की तरह आप अपने इष्ट देव का पूजन करें। फिर इसके बाद माता लक्ष्मी को आपने जिस कुमकुम से तिलक किया है उससे अपने मस्तक पर भी तिलक करें। फिर मंदिर में जो जल का लोटा भर के रखा है उस हल्दी मिले जल को आप थोड़ा थोड़ा अपनी दोनों आंखों पर लगाएं।
इसके पश्चात इस जल से अपने घर के मुख्य दरवाजे पर छिड़काव करें। दोस्तों, अगर आपके यहाँ गंगाजल है तो थोड़ा सा गंगाजल आप इस जल में जरूर मिलाएं। गंगाजल ना हो और आपके यहाँ श्री लड्डू गोपाल जी का विग्रह हो तो आप स्नान का जल इस जल में जरूर मिलाएं। मुख्य दरवाजे पर जल डालने के पश्चात आप मां लक्ष्मी का आह्वान करें। मां लक्ष्मी से अपने घर आने की प्रार्थना करें और स्थिरवास करने की प्रार्थना करें। इस उपाय को करने से घर में धन धान्य की वृद्धि होती है। मां लक्ष्मी की कृपा से घर में किसी भी चीज की कोई कमी नहीं रहती। घर में कभी भी धन का अभाव नहीं रहता। ऐसे घर में सदैव मां लक्ष्मी का वास होता है। दोस्तों, हो सके तो इस जल का आप अपने पूरे घर में छिड़काव करें। ऐसा करने से आपका पूरा घर पवित्र हो जाएगा और घर में जो नकारात्मक ऊर्जा है वो भी खत्म हो जाएगी। नकारात्मक ऊर्जा की वजह से ही घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, गरीबी और दरिद्रता रहती है। नकारात्मक ऊर्जा की वजह से ही घर में बीमारियों का वास होता है। इसलिए आप अपने घर में हो सके तो रोजाना इस जल का छिड़काव अवश्य ही करें। ऐसा करने से आपके घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाएगी। घर में खुशहाली का माहौल रहेगा और जिस घर में खुशहाली का माहौल रहता है, नकारात्मक ऊर्जा नहीं रहती, वहां मां लक्ष्मी का वास होता है। घर में जल डालने के पश्चात आप इस थोड़े से जल को प्रसाद के रूप में अवश्य ही ग्रहण करें। ऐसा करने से आपको मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। दोस्तों, जल डालने के पश्चात जितना भी जल बच जाए आप उसे किसी साफ पौधे की जड़ में डाल दें। साफ पौधा यानी किसी साफ स्थान पर लगे हुए पौधे की जड़ में या किसी गमले में आप इस जल को चढ़ा दें। दोस्तों, मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने का शास्त्रों में बताया गया ये बहुत ही कारगर उपाय है। इस उपाय को करने से धन की देवी मां लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहती है। मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आपको इस उपाय को रोजाना करना चाहिए। अगर आप किसी कारणवश रोजाना नहीं कर सकते तो कम से कम हर शुक्रवार और पूर्णमासी के दिन इस उपाय को अवश्य ही करें। ऐसा करने से न केवल आपको मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी बल्कि मां लक्ष्मी के साथ साथ परमपिता परमेश्वर भगवान विष्णु जी का भी आशीर्वाद प्राप्त होगा। दोस्तों, घर का मुख्य द्वार घर का चेहरा होता है। माना जाता है घर में जो कष्ट, नकारात्मक ऊर्जा, बुरी शक्तियां प्रवेश करती है, वे सभी मुख्य द्वार से ही प्रवेश करती हैं।
घर के मुख्य द्वार पर रोजाना इस पवित्र जल को डालने से घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं कर पाएंगी, खुशहाली बनी रहेंगी। इसके अलावा मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए पूजा के स्थान पर यानी कि मंदिर में रोजाना शुद्ध घी का ही दीपक जलाना चाहिए और एक खुले पात्र में थोड़ा सा शुद्ध घी मां लक्ष्मी के पास मंदिर में अवश्य ही रखना चाहिए। शास्त्रों में बताया गया है कि देसी घी की सुगंध मां लक्ष्मी को अति प्रिय है। देसी घी की सुगंध मां लक्ष्मी को अपनी तरफ आकर्षित करती है। मंदिर में देसी घी रखने से मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है और घर में वास करती है। मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए हर शुक्रवार दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर भगवान विष्णु का अभिषेक करना चाहिए। हर शुक्रवार ये उपाय करने से मां लक्ष्मी की विशेष कृपा घर परिवार पर बनी रहती है। दोस्तों, मां लक्ष्मी कमल पर विराजमान रहती है। मां लक्ष्मी को कमल का फूल अति प्रिय है। कमल के फूल के साथ साथ मां लक्ष्मी को कमल का बीज भी अति प्रिय है, जिसे कमलगट्टा कहा जाता है। शास्त्रों में बताया गया है कि रोज सुबह स्नान आदि करने के बाद शुद्ध घी का दिया जलाकर मां लक्ष्मी के सामने बैठकर कमलगट्टे की माला से 108 बार देवी लक्ष्मी के इस मंत्र का जाप करना चाहिए। मंत्र इस प्रकार है: ओम श्री श्री महालक्ष्मी श्री श्री ओम नमः। मंत्र है ओम श्री श्री महालक्ष्मी श्री श्री ओम नमः। माना जाता है कि कमलगट्टे की माला पर रोजाना इस मंत्र का जाप करने से धन की देवी मां लक्ष्मी बहुत जल्दी प्रसन्न होती है और धन से संबंधित सभी परेशानियां खत्म करती है। आर्थिक तंगी दूर करने के लिए शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी के साथ श्री यंत्र की भी पूजा करें, साथ ही श्री सूक्त का पाठ करें और मां के चरणों में कमल का फूल अर्पित करें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी आर्थिक तंगी दूर करती। दोस्तों, इन उपायों के साथ साथ धन की देवी मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। घर में साफ सफाई अवश्य ही रखें। मकड़ी के जालों को तुरंत हटा देना चाहिए। घर में कबाड़ इकट्ठा नहीं करना चाहिए। घर के मुख्य दरवाजे को हमेशा साफ रखना चाहिए। साफ सफाई के साथ साथ हमेशा अपने से बड़ों का और महिलाओं का सम्मान करना चाहिए। माना जाता है कि जो व्यक्ति महिलाओं का सम्मान नहीं करता उस व्यक्ति पर कभी भी मां लक्ष्मी की कृपा नहीं होती, इसलिए आप हमेशा महिलाओं का सम्मान करें जिससे मां लक्ष्मी आप पर प्रसन्न रहें। उम्मीद है आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आने वाला नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले।